हाय गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही चटपटा मसालेदार रेसिपी। तो वीडियो का अंत तक ज़रूर देखना। अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर कर देना। तो मैं यहाँ बनाने वाली हूँ टिंडे की मसाले वाली सब्ज़ी। एकदम सिंपल और इजी बताऊँगी, बहुत ही कम टाइम में बन जाते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। तो वीडियो को फुल वॉच करें, अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करना। तो आइए चलिए इसे बनाते हैं। तो मैंने यहाँ 500 ग्राम टिंडे लिया है। टिंडों को हमें बहुत ही अच्छे तरीके से वॉश कर लेना है। उसके बाद मैं इसमें से दो कट लगाऊंगी इस तरीके से। इस तरीके से मैं सारे टिंडे में कट लगा लूँगी अच्छे तरीके से। तो यहाँ मैंने सारे टिंडों में अच्छे तरीके से कट लगा लिया है, ये आप देख सकते हो। और अच्छे तरीके से एक बार फिर से मैं इसे वॉश कर लूँगी। तो अच्छे तरीके से मैंने सारे टिंडों को वॉश कर लिया है। आइए चलिए इसे अब बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने कुछ मसाला लिया है। तो मसालों में मैंने लिया है, तो सारे मसाले मैं आपको दिखा देती हूँ। ये आप देख सकते हो, मैंने यहाँ मसालों में लिया है दो चम्मच Jeera powder, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच Haldi powder, आधी चम्मच Dhaniya powder, आधी चम्मच Garam masala powder और आधी चम्मच तंदूरी Garam masala powder. मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने कट कर लिया था, दो से तीन हरी मिर्च, ये दो चम्मच मैंने दही लिया है, दही को हमें फेंट लेना है। एक चौथाई चम्मच मैंने यहाँ जीरा लिया है, थोड़े से धनिए के पत्ते, दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने पेस्ट रेडी कर लिया था और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेना। उसके बाद मैंने यहाँ एक कढ़ाई लिया है, कढ़ाई में मैं ऑयल ऐड करूँगी। यहाँ मैंने चार चम्मच ऑयल ऐड किया है। ऑयल ऐड करने के बाद मैं टिंडे को इसमें ऐड कर दूँगी। अच्छे तरीके से गैस का फ्लेम हमारा हाई रहेगा और टिंडे को हमें फ्राई करना है। चम्मच को हमें चलाते रहना है। उसके बाद अच्छे तरीके से मैं इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे तरीके से फ्राई कर लूँगी। उसके बाद मैं इसे निकाल लेती हूँ। मैंने यहाँ सारे टिंडों को अच्छे तरीके से निकाल लिया है। उसके बाद यहाँ हमें एक्स्ट्रा ऑयल नहीं लेना है, मैं इसी ऑयल में सब्ज़ी को रेडी करूँगी। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी Goti jeera और ये हरी मिर्च। इसे ऐड करने के बाद 10 से 15 सेकंड तक मैं इसे इसे छोड़ दूँगी अच्छे से चला के। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी प्याज जो मैंने कट कर लिया था, प्याज को मैंने इसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद प्याज को हमें अच्छे तरीके से भून लेना है। प्याज जब हमारा लाइट ब्राउन हो जाए तो मैं इसमें ऐड करूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करने के बाद हमें इसे अच्छे तरीके से भून लेना है। एक से दो मिनट तक मैं अदरक लहसुन और प्याज को अच्छे से भून लूँगी। उसके बाद मैं इसमें मसाला ऐड करूँगी। मसाला ऐड करने के बाद मैं इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दे रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देना। उसके बाद हमें मसालों को अच्छे तरीके से भून लेना है। दो से चार मिनट के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी टमाटर। मसाले को हमें चलाते रहना है, आप याद रखें बीच बीच में मसाले को हमें चलाते रहना है। गैस का फ्लेम हमारा मीडियम रहेगा। टमाटर का जो पेस्ट मैंने रेडी करके रखा था उसे ऐड कर दिया। उसी बाटी में मैं थोड़ा सा पानी लेके इसमें ऐड कर दूँगी। अच्छे से ऐड करने के बाद हमें इसे अच्छे तरीके से चला चला कर भून लेना है। मसालों में से जब तक ऑयल ना निकले तब तक मैं मसालों को भूनते रहूँगी। मसाले हमारे बहुत ही अच्छे तरीके से भुन जाए और मसालों में से ऑयल निकल जाए, ये आप देख सकते हो। उसके बाद मैं इसमें दही ऐड करूँगी। और आप लोग एक बात याद रखें, दही ऐड करने के बाद हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना है, क्योंकि एक बार भी आप अगर इसे रोक दें तो दही हमारे फट सकते हैं मसालों में जाकर।
अच्छे तरीके से हमें इसे चला के मसालों के अंदर मिक्स कर देना है दही को। बहुत ही अच्छे तरीके से जब ये मिक्स हो जाए उसके बाद हमें ढक्कन लगा के दो से तीन मिनट तक छोड़ देना है। दो से तीन मिनट के बाद मैं ढक्कन खोल कर देखूँगी, ये देखिए मसाला बहुत ही अच्छे तरीके से हमारा भून चुका है। उसके बाद मैं इसमें टिंडे को ऐड कर दूँगी। टिंडे को ऐड करने के बाद हमें इसे अच्छे तरीके से चला देना है चम्मच की मदद से। दो मिनट तक सब्ज़ी को हमें अच्छे तरीके से भून लेना है। उसके बाद हमें इसमें पानी ऐड करना है। तो हमें ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, आप लोग याद रखें सब्ज़ी के अकॉर्डिंग ही हमें इसमें पानी ऐड करना है। तो मैं यहाँ आधे जग पानी ऐड कर रही हूँ अपनी सब्ज़ी के अकॉर्डिंग। उसके बाद मैं इसमें ऊपर से धनिए के पत्ते को ऐड कर दूँगी। धनिए के पत्ते को ऐड करने के बाद हमें इसे अच्छे से चला देना है। उसके बाद मीडियम फ्लेम पे ढक्कन लगा के मैं दस से पंद्रह मिनट तक इसे कुक करूँगी। पंद्रह मिनट के बाद मैं इसे खोलकर चेक करूँगी। ये देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं। उसके बाद मैं इसे खोलकर चेक कर रही हूँ। सब्ज़ी हमारे बहुत ही अच्छे तरीके से पक रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। सब्ज़ी हमारे थोड़े और अभी गलेंगे तो मैं इसे पाँच मिनट तक और छोड़ दूँगी मीडियम फ्लेम पे कुक होने के लिए। पाँच मिनट के बाद मैं इसे खोलकर चेक करूँगी। ये देखिए एकदम अच्छे तरीके से सब्ज़ी हमारे गल चुके हैं। से चार मिनट तक मैं इसे यूं ही छोड़ दूंगी स्लो फ्लेम पे कुक होने के लिए। उसके बाद मैं इसे गर्मा गर्म सर्व करूंगी। गैस के फ्लेम को ऑफ करें और गर्मा गर्म इसे सर्व करें। यहाँ हमारा गर्मा गर्म tendli ki sabji रेडी हो चुकी है, ये आप देख सकते हो। मेरी ये रेसिपी को आप लोग ट्राई करना। आप इसे पराठे के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में और बहुत मज़े लगते हैं और सब लोग इसे बहुत मज़े लेकर खाएंगे और सच में बहुत टेस्टी बना था। आप लोग मेरी ये रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। प्लीज़ गाइस आप लोग मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहें। आप लोग के सपोर्ट की वजह से ही मैं आगे बढ़ूँगी। जो लोग मेरे पिछले वीडियो वॉच नहीं कर रहे हैं प्लीज़ जाओ मेरे पिछले वीडियो वॉच करो और लाइक करो, शेयर करो, जितना ज़्यादा हो सके मेरे वीडियो को शेयर करो और आप लोग अपने घरों में ट्राई ज़रूर करना। ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ की वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। I hope ये रेसिपी आप लोग को पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो एक लाइक ज़रूर करना और जो लोग मेरे रेसिपी को ट्राई करते हैं वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में। Okay bye.